अगर आप bhagalpur में सरकारी विभाग में किसी भी तरह के प्रमाण पत्र को लेना चाहते हैं तो आपको टेबल के नीचे से भी पेमेंट देना पड़ेगा, चाहे वो जन्म प्रमाण पत्र हो, मृत्यु प्रमाण पत्र हो या फिर स्वास्थ्य प्रमाण पत्र हो। एक मामला bhagalpur के सदर अस्पताल से सामने आया है। दरअसल सदर अस्पताल में स्वास्थ्य प्रमाण पत्र बनाने को लेकर घूस मांगे जाने पर एक छात्रा के द्वारा अनुमंडल पदाधिकारी को इसकी शिकायत की गई थी, जिस पर अनुमंडल अधिकारी ने सदर अस्पताल पहुंचकर मामले की जांच की और सिविल सर्जन कार्यालय के स्टेनो रविशंकर और प्यून राजेंद्र से अनुमंडल पदाधिकारी ने पूछताछ की और जब उनकी तलाशी ली गई तो दोनों के पास से पंद्रह हजार से अधिक रुपये मिले, जिसे उन लोगों ने प्रमाण पत्र बनाने के एवज में लिया था। वहीं दोनों व्यक्ति ने प्रमाण पत्र बनाए जाने के बदले पैसे लेने की बात कबूल कर ली है, जिसके बाद अनुमंडल अधिकारी ने दोनों को तिलका मांझी थाने की सुपुर्द कर दिया। वहीं सिविल सर्जन के द्वारा थाने में मामला भी दर्ज कराया जा रहा है।
देखिए, मतलब कुछ लोगों के द्वारा कंप्लेन किया गया था कि जो स्वास्थ्य प्रमाण पत्र बन रहा है उसमें जो संबंधित शाखा के जो लिपिक हैं और उनके द्वारा कुछ अवैध वसूली की जा रही है। तो उसी जो कंप्लेनेंट थे तो उसी के आलोक में जांच की गई और जांच में वो पाया गया कि वो कुछ अवैध वसूली कर रहे थे, तो उन लोगों को थाना को सुपुर्द कर दिया गया है और साथ ही में जो पैसे बरामद किए गए हैं वो भी जब्ती उसकी बना के थाना को दे दिया गया और सिविल सर्जन साहब के स्तर से उन पर एफ I R करवाया जाएगा।
मैं शायद ये लोग कुछ पैसा ले रहा था उसमें नहीं, तो वो भी लिख के दी, अभी दी है दो तीन लड़की लिख के दी है कि हमसे पैसा मंगाया जा रहा था, इसी संदर्भ में एफ I R number हो रहा है।
हम्म। तो क्या सर उसके पास से पैसा मिला?
हाँ शायद जैसा उन लोग कह रहा है पंद्रह हजार दो सौ पचास रुपये मिला है।
अच्छा,
पंद्रह हजार दो सौ पचास रुपये मिले।
दोनों तीनों तीनों आदमी हुआ
ये सदर अस्पताल के लिपिक थे सर? सदर अस्पताल के लिपिक ही न थे, स्टोनो थे?
नहीं, स्टेनो नहीं,
हाँ,
कार्य सिविल सर्जन कार्यालय के स्टेनो स्टेनो हाँ
सी एस कार्यालय में।
स्टोनो और कर्मचारी प्यून थे सर।
हाँ स्टेनो आदमी
क्या नाम था सर दोनों का?
एक रवि बाबू और एक राजेंद्र।
कंप्लेन आया हुआ था कि जो ए एन एम की भर्ती के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट बनाया जा रहा है उसके लिए सिविल सर्जन कार्यालय में हज़ार रुपये लिए जा रहे हैं। उसी कंप्लेन को वेरीफाई करने के लिए एक कैंडिडेट के साथ मैं गया था और जब ये वेरीफाई हो गया तब अकॉर्डिंगली एस डी ओ और एस एच ओ जो थे संबंधित उनको सूचित कर दिया गया कि यहाँ रेड करके जब्त करते हुए सारे पैसों को एफ I R करेंगे।
कितने लोग लोग थे जो घूस ले रहे?
चेम्बर में उस समय तीन लोग थे जब मैं गया था।
गिरफ्तारी?
हाँ, गिरफ्तारी दो लोगों की हो गई है, बाकी जिनको भी चिन्हित किया गया है उन सभी पे नाम दर्ज एफ I R होगा।
bhagalpur के पुलिस जिला naugachiya से दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। बीहपुर दक्षिण पंचायत के सोनवर्षा गांव में एक महादलित परिवार के पांच सदस्य गंभीर रूप से घायल मिले हैं, जबकि एक व्यक्ति को मृत पाया गया है, जबकि अन्य चार लोगों की हालत नाजुक है। जख्मी में दो मासूम व एक महिला भी शामिल है। खून से लथपथ पूरा परिवार सोनवर्षा वार्ड नंबर पंद्रह के हरिजन टोला के हैं। बताया जा रहा है कि जिस परिवार के साथ ये घटना घटी उनके घर का दरवाजा सुबह देर तक नहीं खुला, जिसके बाद रमेश कुमार ने घर का दरवाजा खुलवाया तो सभी दंग रह गए। अंदर खून से लथपथ पूरा परिवार पड़ा था, जिसमें एक मृत व अन्य सभी बेहोश थे। इसकी सूचना फौरन पुलिस को दी गई। सूचना मिलते ही बिहपुर थाना अध्यक्ष राजकुमार सिंह दलबल के साथ मौके पर पहुंचे और पूरी घटना की पड़ताल में जुट गए। घटना को लेकर अभी तक कुछ भी बात सामने नहीं आ सकी है। घटना की जानकारी मिलते ही आस पड़ोस से बड़ी संख्या में लोग जमा हो गए। वहीं कमरे के अंदर का दृश्य देखकर ऐसा लग रहा था बदमाशों ने रात में आराम से इस घटना को अंजाम दिया है।
मामला है कि ये लोग मार के फेंक दिया है सबको, मेरी बच्ची को, आरती को, ये सब ने मिल के इसको मारा है, बच्चे भी को भी मार दिया है।
कौन मारा है? काहे?
अब क्यों मारा है इसका कारण अब हम नहीं जान सकते हैं, हम तो दूर है।
नहीं, आपको कुछ लगा होगा तब ना आरोप लगा रहे हैं कि मारा है।
हमारा कोई नहीं आरोप लगा, जब देखे हुए कि नजर में कि मरा हुआ है तो हम क्या करेंगे, कैसा आरोप नहीं लगाएंगे,
एक आप जो बोल रहे हैं कि मारा है ये लोग, आखिर कुछ जानते होंगे आप तब ना विवाद।
कुछ नहीं जानते हैं।
बिना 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 जानकारी के किसी पर आरोप कैसे लगा?
आखिर कैसे, अगर जब पति पत्नी में झगड़ा होगा तो पति पत्नी नहीं मार सकता है बच्चा को, जब तक कोई मारा नहीं है तो ऐसे इस घर से है क्यों।
क्या नाम है आपकी बेटी का और दामाद का?
मेरा बेटी का नाम आरती देवी है, भोपाल दास नाम है।
दामाद का कब शादी किए थे?
लगभग दो हज़ार तेरह में।
बारह बारह में हुआ था, दो हज़ार बारह में हुआ था, यही अप्रैल या मार्च में।
अच्छा, बारह तेरह। कितने बच्चे थे उनके?
उसके चार बच्चे हैं,
सब बच्चों को भी पीटा गया है
सब बच्चों को, एक बच्चा को नहीं पीटा गया है, बाकी तीन बच्चा को पीटा गया है। एक बच्चा उसमें खत्म हो चुका है।
बिना, मतलब चार में तीन घायल है और एक मरा है।
हाँ, एक नहीं, दो घायल है, एक मर गया।
दो, अच्छा, एक ही, एक घायल नहीं है।
हाँ,
आप कौन हैं?
वो हमारा नाम सुदीन दास है।
आपका क्या नाम है?
जैसे हम सुबह में सर जगे तो हम सब, हमारा काम है थोड़ा फर सुबह होता है ना, तो हम जग के थोड़ा बगीचा उगीचा फ्रेश होने जाते हैं। फिर उधर से आए, मम्मी मम्मी और छोटा मेरा भतीजा और बोला मम्मी कोई जगह नहीं है अभी, आवाज़ दिया जगाया। फिर वहाँ से मेरी मम्मी घर खोला, अंदर में देखा तो माहौल ऐसा था, वही सब बेहोशी का हालत में पड़ा था, ब्लड उलड इधर उधर गिर रहा था।
क्या था? कौन मारा होगा?
मेरा मालूम नहीं साहब, मारते तो देखते तो हम ऐसा थोड़ी होता।
तुम मारते हुए नहीं देखे?
नहीं,
क्या विवाद चला था पहले से? किसी से दुश्मनी था, किसी से मार झगड़ा जाती
दुश्मनी ऐसे तो कुछ बात का नहीं था।
देखिए सर, हम बता रहे हैं आपको, दुश्मनी किसी से, देखिए दुश्मनी हमें हमें जितना पता है, मान के चलिए दुश्मनी किसी से नहीं था, पर बात इतना यहाँ था कि उसका पत्नी और पति और पत्नी में आज तक कभी खुश रहा ही नहीं,
कोई विवाद हमेशा विवाद ही रहता आपस में विवाद था पति पत्नी में, मार बच्चा बुतरू को सबको कौन किसने मारा?
हमेशा विवाद ही रहा। हाँ, पति पत्नी में तो सबको किसने मारा साहब, हम यही नहीं जान पाए ना, कौन मारा, या मेरा भैया मारा या भाभी मारा या कोई मारा।
क्या नाम है?
रमेश कुमार,
जो, जो, जो घायल है भाई का, भाभी का, बच्चा का,
भूपेंद्र दास, भाभी का आरती देवी, आ, बच्चा का नाम है साजन कुमार, अर्निका कुमारी, और डेढ़ जो हुआ उसका नाम बालवीर है।
तुम्हारा नाम क्या है?
रमेश।
कहाँ घटना घटा बाबू?
सोन बरसात, दुमई चौक, हरिजन टोला, थाना बीपुर।
थाना थाना
bhagalpur के तातारपुर थाना क्षेत्र के मंदरोजा चौक पर देर शाम उस समय अफरा तफरी का माहौल बन गया जब एक स्कूल बस ने टोटो, मोटरसाइकिल और रिक्शा में जोरदार टक्कर मार दी। इस दौरान मोटरसाइकिल सवार युवक बाइक समेत काफी दूर तक घिसटते चला गया। गनीमत यह रही कि एस के पी स्कूल बस के पहिए के नीचे बाइक फंस जाने के कारण अनियंत्रित स्कूल बस की चपेट में आने से कई लोग बच गए, क्योंकि यह व्यस्तम इलाका है और मंदरोजा चौक पर हमेशा काफी भीड़ भाड़ रहती है। इस हादसे में दो लोग बुरी तरह जख्मी हुए हैं जबकि कई मामूली रूप से घायल हैं। घटना में एक टोटो गाड़ी, एक पल्सर बाइक, दो रिक्शा क्षतिग्रस्त हो गया, जबकि रिक्शा पर सवार महिला विनीता जैन और बाइक सवार सुदर्शन कुमार बुरी तरह जख्मी हो गए। घटना की जानकारी मिलते ही ततारपुर थाना पुलिस मौके पर पहुंची और मामले की छानबीन में जुट गई है।
और उधर से ये लोग गाड़ी का ब्रेक फेल था, ये लोग गाड़ी धक्का मार के चलाते हुए आगे आ रहा था और एकाएक गाड़ी स्टार्ट हुआ और हमको घसीटते हुए लगभग तीस से पैंतीस मीटर तक आगे की ओर लेके गया। यहाँ का जो लोकल बंदा है वो गाड़ी के अंदर चक्का के अंदर से खींच के निकाला हमको।
क्या नाम हुआ आपका?
सुदर्शन कुमार।
कहाँ का चोट लगा जो दिखाइए, कहाँ का क्या
पैर में चोट है।
टूटा भी है।
और तो कहीं कोई क्षति तो नहीं हुई?
bhagalpur की जीरो माइल स्थित रेशम भवन में प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम और मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत उद्योग विभाग से संबंधित योजनाओं की स्वीकृति और वितरण शिविर का आयोजन किया गया। जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन की अध्यक्षता में आयोजित कार्यक्रम के दौरान उद्योग विभाग के जी एम संजय कुमार वर्मा सहित सभी बैंक के प्रबंधक मौजूद थे। सबसे पहले जिलाधिकारी ने रेशम केंद्र में नए उद्यमियों के द्वारा लगाए गए उनके उत्पादन के स्टॉल को देखा और उनके उत्पादन की जानकारी लेते हुए नए सभी उद्यमियों को प्रोत्साहित किया। उसके बाद कार्यक्रम का उद्घाटन जिलाधिकारी, उद्योग विभाग के जी एम और सभी बैंक अधिकारियों ने संयुक्त रूप से किया। जी एम संजय कुमार वर्मा ने डी एम सुब्रत सेन को अंगवस्त्र, पौधा और मोमेंटो देकर सम्मानित किया। इस दौरान जिलाधिकारी ने सभी बैंक अधिकारियों से स्वरोजगार को बढ़ावा दिए जाने को लेकर नए उद्यमियों को सरकार के द्वारा दिए जाने वाले सहायता को समय से मुहैया कराए जाने और बैंक के द्वारा हर संभव मदद उद्यमियों को कराए जाने का दिशा निर्देश भी दिया। इस दौरान जिलाधिकारी ने नए उद्यमियों को सरकार के द्वारा सहायता दिए जाने की स्वीकृति पत्र भी प्रदान किए, जबकि बिहार सरकार के द्वारा दिया गया दस लाख रुपये सहायता राशि से काम प्रारंभ कर अच्छा काम कर रहे उद्यमियों को मोमेंटो देकर सम्मानित भी किया। कार्यक्रम के समापन के समय जिलाधिकारी ने रेशम भवन परिसर में वृक्षारोपण भी किया। जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन से सम्मानित होने वाली स्वीटी कुमारी काफी उत्साहित दिखी। उन्होंने कहा कि वो बिहार सरकार की महिला उद्यमी योजना से लाभान्वित होकर देसी होम फ्लेवर ब्रांड के शुद्ध सरसों तेल का निर्माण कर रही है। लगातार लोगों से मिल रहे सहयोग के कारण उनका व्यापार बढ़ता ही जा रहा है। कार्यक्रम के दौरान बड़ी संख्या में उद्यमी, उद्योग विभाग के कर्मचारी, अधिकारी और बैंक अधिकारी मौजूद थे।
उद्योग विभाग का ये कार्यक्रम यहाँ पर रेशम भवन में, जो उद्योग विभाग की कार्यालय की बिल्डिंग है, उसमें ये कार्यक्रम आयोजित हुआ है। इसमें सारे बैंक के वरीय पदाधिकारियों को बुलाया गया था और जो कुछ माननीय मुख्यमंत्री जी की जो फ्लैगशिप स्कीम्स हैं, जो मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना है, उसमें कई लोगों ने जो अपना काम शुरू किया है उनके प्रोडक्ट्स की प्रदर्शनी भी लगी है। और इसके अतिरिक्त जो P M E G P है उसमें जो लक्ष्य है उसका पचास प्रतिशत हम लोगों ने प्राप्त कर लिया है। तो जिन बैंक्स ने अच्छा किया है उनको सम्मानित भी किया गया है और जो बचा हुआ लक्ष्य है वो हम लोगों का टारगेट रहेगा कि अगले दो से तीन महीने में हम लोग निश्चित रूप से उस लक्ष्य को प्राप्त कर लें। इसके लिए लगातार हम लोगों की बैठकें भी हो रही हैं और कई ऐसे कार्य हैं और कई ऐसी इस ज़िले की विशेषताएं हैं। जैसे मैंने अपने अभिभाषण के दौरान भी बताया कि दो दो जी आई प्रोडक्ट यहाँ का जर्दालू आम और कतरनी चावल और चूड़ा जो है, जिस पे विशेष हम लोगों को काम करने की ज़रूरत है। कई ऐसे उद्यमी हैं जिन्होंने अपना नया कुछ काम शुरू किया है, उनको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। तो उस दिशा में बैंक भी लगातार मेहनत कर रहा है।
bhagalpur जेल में बंद विचाराधीन एवं सजायाफ्ता बंदियों को जिला विधिक सेवा प्राधिकार हक हमारा भी तो है कार्यक्रम के तहत विभिन्न अधिकारियों की विस्तृत जानकारी प्रदान कराएगी। कार्यक्रम जिला विधिक सेवा प्राधिकार bhagalpur के द्वारा आयोजित किया जा रहा है। हक हमारा भी तो है कैंपेन के तहत इकतीस अक्टूबर से तेरह नवंबर तक कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है, जिसमें दो टीमें बनाई गई है, जिसमें अधिवक्ता व समाज सेवियों के साथ कैदियों को उनके अधिकारों के बारे में बताया जाएगा। नालसा की ओर से जो कैंपेन चलाया जा रहा है उसमें सभी जेलों के कैदियों को उनके अधिकारों के बारे में जागरूक करने के लिए यह विशेष पहल की गई है। कार्यक्रम इकतीस अक्टूबर से तेरह नवंबर तक चलेगा। वहीं पैन इंडिया की ओर से सभी प्रखंडों में लोगों को अपने अधिकारों को लेकर जागरूक करने का काम करने के लिए भी कार्यक्रम की शुरुआत की गई। साथ ही बारह नवंबर को इस साल के राष्ट्रीय लोक अदालत को लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। अधिक से अधिक केस निष्पादन करने की बात कही गई है। जानकारी जिला विधिक सेवा प्राधिकार की सचिव ज्योति कुमारी ने प्रेस वार्ता कर दी।
नालसा की तरफ से एक हक हमारा भी है कैंपेन चलाया जा रहा है, जिसमें जो जेल में बंद कैदी हैं उनका डिटेल लिया जाएगा, उनका कार्ड बनाया जाएगा और उनको उनके बारे में बताया जाएगा कि आपका केस कहाँ पेंडिंग है, आपके केस में क्या प्रोसेस हो रहा है। इसके लिए हम लोगों ने दो टीमें बनाई हैं, जिसमें एक कोर्ट टीम है और एक फील्ड टीम है। कोर्ट टीम में सेक्रेटरी, दो अधिवक्ता और एक सामाजिक कार्यकर्ता रहेंगे। फील्ड टीम में पी एल बी पैनल के अधिवक्ता रहेंगे जो जेल अथॉरिटी में जाएंगे और वहाँ उन लोगों का इंटरव्यू लेके क्वेश्चनायर तैयार करके यहाँ सबमिट करेंगे। दूसरा है पैन इंडिया कैंपेन चलाया जा रहा है, लीगल अवेयरनेस कैंपेन रहेगा जो पंचायत स्तर तक सभी गांव में जाके डोर टू डोर कैंपेन चलाया जाएगा, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जागरूक किया जाएगा, लीगल अवेयरनेस के बारे में बताया जाएगा और सरकार की जो स्कीमें आई हैं उसके बारे में बताया जाएगा। तीसरा, हमारा राष्ट्रीय इस साल का जो राष्ट्रीय लोक अदालत है, अंतिम लोक अदालत जो बारह नवंबर दो हज़ार बाईस को होने वाला है, उसके लिए भी नोटिस भेजी जा रही है और ज़्यादा से ज़्यादा उसमें डिस्पोजल हो सके।
bhagalpur में पिछले दिनों जोगसर थाना क्षेत्र के जिला परिषद के बगल में स्थित bhagalpur district बोर्ड उप डाकघर और जिला अभियंता कार्यालय में चोरों ने दोनों कार्यालयों का ताला तोड़कर चोरी का प्रयास किया। इस दौरान साफ सफाई करने वाले फूचो मंडल की ईंट से कूचकर हत्या कर दी गई थी। हत्या के मामले में दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। जानकारी प्रेस वार्ता के दौरान सिटी एस पी शुभम आर ने दी। उन्होंने कहा कि कांड के तुरंत उद्भेदन हेतु सहायक पुलिस अधीक्षक नगर के नेतृत्व में एक छापेमारी दल का गठन किया गया था। टीम द्वारा तकनीकी एवं मानवीय सूचना के प्राप्त अनुसंधान के आधार पर त्वरित गति से कार्रवाई करते हुए कांड का उद्भेदन किया गया। कांड में संलिप्त मोहम्मद आफ्ताब, जिसके बयान पर और उसकी निशानदेही पर कांड में संलिप्त अभियुक्त कैलाश मंडल को jagdishpur से गिरफ्तार कर लिया गया।
दिनांक छब्बीस तारीख की रात्रि में जब काली पूजा विसर्जन हो रहा था, उसमें ही एक सूचना मिली थी हमें, और उसके बाद में हमने जब पुष्टि की तो वहाँ पे एक जो पोस्ट ऑफिस का स्ट्रॉन्ग रूम होता है, कलेक्शन, वहाँ पे पैसा कलेक्ट होता है, उसके बाहर ही एक लाश बरामद हुई थी, जिसमें इनका सर से कुचल के सर पे मारा गया था, जिससे जिसके कारण उनकी मृत्यु हो गई थी। जब उसकी पुष्टि की गई, उन्हें पता किया गया कि उनका कौन है, तो उनका नाम फूचो मंडल था, जो कि सुर्खीकल भट्टा के रहने वाले थे। तो उसमें हम त्वरित कार्रवाई हमने इसे करते हुए हमने <clears throat> जांच टीम का गठन किया और उसके बाद में ये पता लगाया, इससे हमें पहले सूचना मिली कि इस समय कि ये चोरी का एक मामला है। इसमें चोरी को लेके एक जो प्राथमिकी अभियुक्त हैं जो बनाए गए थे, बाद में प्राथमिकी जो अभियुक्त बनाए गए थे वो थे, उनका नाम है मोहम्मद आफ्ताब, जो खीरी बांध के रहने वाले हैं। इन्होंने अपने साथ एक साथी के साथ मिलके और यहाँ पे आए थे, ये चोरी करने के लिए आए थे और इन्होंने यहाँ पे फिल्म देखी और फिल्म देखी, उसके बाद में रात्रि का फिल्म देखे तो दस बजे फिल्म ख़त्म हुई। उसके बाद में यहाँ पे इन्होंने मूर्ति विसर्जन देखा और उसके बाद में इन्होंने चोरी का प्लान बनाया। जब ये वहाँ पे चोरी करने के लिए गए थे तो उन्होंने जब जैसे तोड़ना ताला तोड़ना शुरू किया, उसी में ही जो फूचो मंडल थे जो वहाँ पे सोए हुए थे बाद में, उन्होंने हो हल्ला किया। तो जैसे ही उन्होंने हल्ला किया तो उन्होंने एक पत्थर उठा के सर उनका कुचल दिया, जिसके कारण उनकी मौके पर ही मृत्यु हो गई। आ, उसमें हमने मोहम्मद आफ्ताब को गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्होंने अपने मोहम्मद आफ्ताब को गिरफ्तार किया गया है।
ये कितने लोग थे हत्या में?
मोहम्मद आफ्ताब ने इस बारे में स्वीकार भी ये किया है कि उसी क्षेत्र में रिक्शा चलाने वाले जो थे कैलाश मंडल, जो इस बारे में उन्होंने सूचना दिया था कि यहाँ पे कलेक्शन हर दिन हर दिन होता है और हर दिन लगभग चालीस से पचास हज़ार रुपये कलेक्ट होके वहाँ पे रखे जाते हैं। इसके बारे में मोहम्मद कैलाश मंडल कैलाश मंडल को भी गिरफ्तार कर लिया गया है।
bhagalpur जिले के पीरपैंती रेलवे स्टेशन से जब कोई रेलगाड़ी गुजरती है तो वहां प्लेटफॉर्म पर लगे फिक्स कंक्रीट यात्री चेयर में लगे मार्बल, ग्रेनाइट, टाइल्स और ब्रिक उखड़कर गिरने लगते हैं। इलाका मालदा रेलवे डिवीजन के अधीन है। मामला संवेदक और रेल अभियंता के मिलीभगत का हो सकता है, लेकिन उक्त मसले को पीरपैंती की बी जे पी विधायक ललन पासवान ने रात में अपने नजर के सामने देखा। पूर्व रेलवे के महाप्रबंधक को अवगत भी कराया है। इसकी कॉपी डी आर एम मालदा को भी भेजी गई है। दो दिन बाद पूर्व रेलवे के जी एम का इलाके में दौरा भी है।